हेलो गाइज वेलकम बेक टू मैं चैनल सेमे फैशन में आपका स्वागत है आज हम एक बाव बना के आपको डिजैन दिखाऊंगे आपको तो उस बाव से आप अपने ब्लाउज में या बच्चो के फोप में एक डिजैन डाल सकते हैं तो उसके लिए मैंने फैब्रिक लिया ह सकते हैं आप इसको छोटा बिना सकते हैं और इस से बड़ा भी मना सके low कर देंगे प्रेंगें और इसके उपर से हम इस तरह से ले है और अब यहां से हमें सिलाई लगा दिया है दोनों साइड से इस तरह से सिलाई देने है एक बार फिर से दिखा देखें मैं आपको यह देखें इस तरह से यह हमारा एक सिरा हमने इस तरह से फोल्ड गिया है और दूसरा जो सिरा है वो इसके उपर से हमने इस तरह से कर दिय है और यहां से हमें दोनों साइड से इसकी सिलाई लगा नहीं तो अब इसके उपर हम सिलाई लगा देखते हैं अब दूसरे साइड से हमें इसी तरह से शिलाई देंगे यहां पर जहां आमने माग किया था इस तरह से यह हमारे दोनों साइड सिलाई लग चुकी है और अब इसको हम टर्न करेंगे इस तरह से इस तरह से को टर्न कर लेंगे हम और एक नुकीली चीज से हम इसके सिरे निकाल देंगे इस तरह से तो देखिए तो देखिए टर्न करने के बाद इसके लंबाई हमारी 7 इंच आगी और यह हमने हाफ में इसमें माग कर लिया है यह हमारा सेंटर कर लिया हमने और अब बीच में से हम इसके प्लेट डाल लेंगे इस तरह से और यहां पर एक सिलाई दे देंगे इसको इकठा करके इस तरह से एक सिलाई दे देनी हैं जो हमारा सेंटर है वहीं पर हम इस लाई देनी है इसको हमने इस तरह से कच्चा कर लिया है और अब इसके लिए हम एक स्ट्रिक लेंगे इस तरह से एक पट्टी लेंगे इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरह से और इसके उपर से हम लगा देंगे इस तरह से और पीछे से हम इसको कि कितने ब्यूतिफुल लगेगा और यहां पर हम पीछे सिलाई दे देंगे इसके है पकी सिलाय लगाएंगे इसमें यह रेखे कितना ब्यूतिफुल हमारा बावबन गया है और अब इसके लिए मैंने रेखे दो फैब्रिक लिए हैं इस तरह से और इनको हमने तिर्षा कट किया है यह डवल फोल्ड में है दोनों तो इनकी में लंबाई और चोड़ाई दिखा देती हूं आपको तो यह देखिए यह इसकी लंबाई हमारे 11 इंच है और नीचे से इसकी चोड़ाई है हमारी साड़े साथ इंच और उपर से हमारी इसकी है पांच इंच तो इस तरह से हम इसको फॉल्ड करेंगे और यहां से जो हमारा बंद साइड है यहां से सिलाई लगा के और इसको तिर्षा कर देंगे तो देखिए कैसे करते हूं कर दो पहां कर दो कर से हमारी ओान देसमें लबचे कैसी ओम रेखिप और देकसे के हमारा एक्स्ट्रा फेब्रिक को हम कट कर लेंगी तो बाद में इसको हम टर्ण करेंगे और अब इसको हम टर्ण कर लेंगे इस तरह से हम देखिए हम इनको टर्ण कर दिया है और अब इनको हम इस तरह से क्रोस में रखेंगे और यहां से हम इस तरह से सिलाई देंगे तो यानकी क्रोज लगाने के बाद ूस तरगे सिलाई देंगे हैं जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर देंगे अब जो बाव है यह अगे हमारा रेडी है जो हमारा बलाउस है इसके ऊपर हम इसको attach करेंगे तो यह देखे कितना beautiful लगेगा यह हमारा आप कोई baby frog में भी लगा सकते हैं कितना beautiful अपनी जो blouse है उसका कितना beautiful सा design त्यार हो जता है तो इस तरह से हमारे वीडियो complete होती है I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगी please like share and subscribe करें मिलते नेक्स्ट वीडियो में bye bye take care thanks for watching